नमस्कार, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। आपका स्वागत है आपके खुद के YouTube channel पर जिसका नाम है Chacha ke Facts. मेरा नाम नितिन है। मैं यहाँ से फैक्ट्स बताता हूँ, ईश्वर से जुड़े चमत्कार बताता हूँ, रोचक पौराणिक कथाएं बताता हूँ और बात करता हूँ मैं तीसरी शक्ति के उन प्रकोप के बारे में जो लोगों ने अपनी पर्सनल लाइफ में एक्सपीरियंस करे हैं। उन्हें मैं यहाँ कहानी के माध्यम से समझाता बताता हूँ। और अगर आप पहली बार आए हो ना तो एक दो वीडियो देखिएगा, उसके बाद अगर आपको लगता है कि हाँ आपका समय सही व्यतीत हुआ तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। और कहानी पसंद आती है तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा, इससे थोड़ा सा चैनल को भी सपोर्ट मिल जाता है। बहुत मेहनत लगती है बाबा एक वीडियो को बनाने में, तो अगर आपका एक लाइक एक शेयर का कदम हमारी तरफ बढ़ जाता है तो हम बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। फिलहाल आज जो मैं आपको कहानी सुनाने वाला हूं ये अपने बड़े बुजुर्गों से शायद कभी आपने सुनी होगी, और अगर नहीं सुनी तो आपने एक कहावत जरूर सुनी होगी कि भात हो तो नरसी मेहता जैसा हो। ये क्या है इसके पीछे का राज, क्या सस्पेंस है? चलो मैं उस पर से पर्दा हटाता हूं। अभी चैनल का इंट्रो, फिर उसके बाद आकर शुरुआत करता हूं बेहतरीन सी कहानी की। कहीं मत जाइएगा, पूरी सुनिएगा। हर हर महादेव। अच्छा, ये तो आपको पता ही है ना कि भात किसे कहते हैं, ठीक है। और यहां नरसी मेहता जो हैं उनको शादी का भात नौतने जाना है। मेरे ख्याल से आज थोड़े से शब्द मैं बहुत ज्यादा जिसे कहते हैं ना माटी से जुड़े हुए इस्तेमाल करने वाला हूं, तो अगर आपको लगता है कि कोई शब्द हमें समझ नहीं आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, ठीक है, मैं बता दूंगा। मैं उसी तरीके से कहानी सुनाऊंगा जिस तरह से इस कहानी को सुनाया जाता है। अब होता क्या है कि ये नरसी मेहता जो कि पूरे दिन कन्हैया के भजन में ही लीन रहते थे, उन्हें दुनियादारी से कोई मतलब नहीं था, साधु संतों में बैठते थे, उठते थे और मंदिर में हमेशा भजन कीर्तन के मामले में सबसे आगे रहते थे। इनसे सुरीले भजन ब्रह्मांड में कोई नहीं गा सकता। ये मानिए कि जब जब इन्होंने कान्हा का कोई भी भजन गाया, गुनगुनाया, उसे दुनिया ने तो पसंद किया ही किया, देवी देवता भी झूम उठने लगते थे जब ये कन्हैया के भजन गाने शुरू करते थे। और इतना लगाव, इतना प्रेम भाव कि कन्हैया खुद इनको सुनना पसंद करते थे, ठीक है। अब यहां लेकिन ये गरीब हैं और काफी गरीब हैं। ये मानिए कि तीन वक्त की रोटी छोड़िए, दो दिन में एक वक्त भी रोटी मिल जाए तो बहुत है। लेकिन खुश रहते थे, मस्त रहते थे, इन्हें कोई परेशानी नहीं थी कि मुझे किसी भी तरह की कोई समस्या है, ठीक है, कोई भी चिंता नहीं। लेकिन है तो इंसान की प्रजाति के, मन तो दुखेगा ना। अगर इन्हें भी कोई गलत बोलेगा, इनके परिवार के लिए कोई गलत बोलेगा तो मन तो दुखेगा, बेइज्जती तो महसूस हर किसी को हो जाती है। अब होता क्या है कि ये अपना भजन कीर्तन कर रहे थे, तभी इनके पास एक बुलावा आया, आपकी जो बिटिया रानी है उनकी बेटी की शादी है तो भाई तो जब नहीं है कोई तो पिता को भात नौतने आना पड़ेगा। तो आप आइएगा, आपको बुलाया है, और आप अपने कुछ रिश्तेदारों को या मित्रों को ला सकते हैं। अगर आपके इस पूरे गांव में या पूरे संसार में कोई मित्र हो, कोई रिश्तेदार हो, कोई तो होगा, अगर हो तो ले आना। सभी के सामने वो इंसान इनकी बेइज्जती करके चला गया। ये हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं और खुश हैं कि बताओ मेरी लाडली गुड़िया कितनी बड़ी हो गई। और एक बड़ी अजीब सी बात है कि बीसियों साल हो गए ये अपनी बिटिया को देख नहीं पाए हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग अमीर लोग हैं, उनको पसंद नहीं है इस गरीब फकीर भिखारी का इस घर में आना। बहुत पहले ही एक तरह से बेइज्जती करके उन्हें घर से बाहर निकाल दिया था, जिसकी वजह से इन्होंने भी वहां जाना उचित नहीं समझा कि जब भी वहां जाता हूं तो मेरी वजह से मेरी बिटिया को उल्टा सीधा बोला जाता है। गरीब की बेटी, भिखारी की बेटी, तेरा पिता कुछ नहीं कमाता, बस पड़ा रहता है मंदिरों में, भजन कीर्तन करता है। ये मतलब बिटिया देखिए कब तक सुन लेगी, एक लिमिट होती है हर किसी की। और पिता के लिए कोई बेटी मतलब ही नहीं है कि कुछ सुन ले। और ऐसे में कोई पिता अपनी वजह से अपनी बिटिया को कुछ दुख दे तो वो पिता ही किस नाम का है ना। तो ऐसे ही इन्होंने बीसियों साल से उससे कोई ताल्लुक नहीं रखा। बस हाँ, यहां से कन्हैया से हमेशा उसके लिए प्रार्थना करते रहते थे कि बिटिया हमेशा खुश रहे, उसके घर परिवार में सभी लोग स्वस्थ रहें, सब खुश रहें, सब मस्त रहें और किसी का भी मन ना दुखे और मेरी बिटिया से कभी कोई भूल ना हो। हमेशा कन्हैया से यही बातें करते रहते थे। अपने लिए तो कभी कुछ मांगा ही नहीं, जब भी मांगा कन्हैया ने दिल खोल के दिया है इन्हें। जब बेइज्जती हो गई तो आसपास के सभी लोगों ने यह कहा, जो उसके साथ थे, जो भजन कीर्तन की पूरी मंडली थी इनकी, उन सभी ने कहा कि नरसी जी अब कैसे जाएंगे, कैसे करेंगे, कैसे देंगे भात, हैं आपके पास तो कुछ जमा राशि ही नहीं है, कैसे करोगे? उसने कहा कोई बात नहीं, मैं सभी के सामने भिखारी तो मुझे बोलते ही सब, भीख मांग के देखता हूं भाई, जितना इकट्ठा हो जाएगा उसी से कुछ जोड़ तोड़ करके अपनी बिटिया के लिए ले जाऊंगा, और क्या कर सकता हूं मैं, यही आता है मुझे और यही कर सकता हूं। हर किसी के पास जा रहे हैं, झोली फैला रहे हैं कि बिटिया के घर जाना है, भात देना है, कुछ आप दान दक्षिणा देंगे। तो किसी ने भला बुरा कह दिया, किसी ने निंदा कर दी, किसी ने भिखारी बोल दिया, किसी ने गलती से एक आध सिक्का भी डाल दिया। बस इसी तरह करते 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 जब पूरे गांव में ये घूम रहे थे, तभी किसी ने कहा कि भाई ऐसे तो और भी गांव हैं, वहां भी चले जाओ, लेकिन थक जाओगे, क्योंकि भाई कल तो आपको वहां जाना है, बिटिया के घर भात नौतने कैसे पहुंचोगे? जब आप लोगों के जा रहे हो, अगर कोई संदूक देने लग जाए, कोई घड़ा देने लग जाए, कोई किसी तरह से मदद करने लग जाए, तो आप उसे उठाकर लाओगे कैसे?
तो नरसी मेहता जी ने कहा कि अभी तक तो ऐसी किसी ने मदद करी नहीं, क्या लोग इतनी मेरी मदद करेंगे? कह रहे अरे इस गांव में नहीं कर रहे तो दूसरे गांव में भी तो मदद कर सकते हैं। यहां सब इसकी बेइज्जती कराने के लिए खेल खेल रहे हैं ये। और ये सीधा साधा कन्हैया का भक्त हर बात को सच मान के उनकी बातों पर विश्वास करके अपनी बेइज्जती कराने फिर चल देते हैं। तो इन्होंने पूछा अपने मित्र से, मित्र से कि मुझे क्या करना चाहिए। उस मित्र ने यह कहा कि भाई बैलगाड़ी हो ना तो ज्यादा सही है, एक बैलगाड़ी खरीद लो। उसने कहा मेरे पास खरीदने के तो पैसे ही नहीं है, तो किराए पर ले लो किसी से, जब आएंगे वहां से सामान लौटा के तो वापस कर देंगे। अब इसने कई जनों से जाकर मदद मांगी, कोई बैलगाड़ी मिल जाए। तो वहां चलते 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 एक बहुत शानदार मूछों पर ताव देते गुलाबी गुलाबी गाल हो रहे हैं, लाला जी बैठे हुए थे। हाँ जी नरसी जी बताइए कैसे? उन्होंने कहा मदद चाहिए, बिटिया के घर जाना है भात नौतने, और आपकी तरफ से कुछ हो पाए तो। उसने कहा कि कैसी मदद चाहिए बताइए। मैं दूसरे गांव जा रहा था, आपके पास बहुत सारे बैलगाड़ियां होती हैं, क्या आ, मैं एक बैलगाड़ी ले जा सकता हूं? हमारे को सभी को, मेरे को, कुछ मित्रों को, सभी को अपनी बिटिया के घर तक जाना है और हमारे पास कुछ सामान भी होगा। उसने कहा क्या करूं, एक काम करो, यहां पीछे की तरफ दो बैल बंधे हुए हैं और एक बैलगाड़ी भी वहां पड़ी है, ले जाओ। तो उसने कहा इसके पैसे? अरे कोई बात नहीं, ले जाओ। अब इसने ये मानिए कि अपनी जो परेशानी थी इनके सिर टाल दी। क्यों? क्योंकि वो बैल दोनों ही बूढ़े थे, ठीक है, और वो जो बैलगाड़ी थी उसकी चारों तरफ से लकड़ियां टूट रही थी, टायर भी ठीक से नहीं चल रहे थे। मतलब अपनी समस्या, अपनी परेशानी दूसरे के गले में डाल दी। और नरसी मेहता बहुत खुश कि कितना प्यारा, कितना सज्जन, कितना अच्छा इंसान है जो कि इसने बिना पैसों के मेरी मदद कर दी, और ये बहुत बड़ी बात है। अब उसने जब बैलों को बांधा तो बैल आपस में क्या बात कर रहे हैं कि कितना अच्छा समय आएगा अब हमारा, हम कब से यहां पड़े पड़े परेशान हो रहे थे, अब बुढ़ापे में जाकर चलो किसी ऐसे के साथ रहेंगे जो भजन कीर्तन कर रहा है, देखो कितने अच्छे अच्छे भजन गा रहा है ये, अभी हमें इसने बांधा और हमें तो इतना मजा आ रहा है कि बस इसी के साथ रहना हमें तो। मतलब कर कुछ गलत रहा था और हो कुछ अच्छा रहा है। क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? किसके प्रिय हैं ये? कन्हैया के। तो भैया इनके साथ गलत तो होना नहीं। अब होता क्या है कि ये चल दिए जी। नरसी मेहता कुछ सामान इकट्ठा करा, आ, कुछ जो बिटिया के भात में दे सकते हैं अपनी हैसियत अनुसार, और सौ दो सौ पांच सौ रुपए, मतलब रुपए के हिसाब से बता रहा हूं, ठीक है, इतने पैसे भी इकट्ठे हो गए कि देखते हैं वहां जाकर हम कैसे किसकी क्या मदद कर सकते हैं। भाई जब वहां पर टीका होगा है ना, तो हर किसी को ननद, देवरानी, जेठानी, सास, ससुर, इन सभी को कुछ ना कुछ देना, तो एक एक सिक्का दे दूंगा और क्या करूंगा। भिखारी तो वो लोग बोलते ही हैं, तो भिखारी के कटोरे में तो भीख ही होती है, और वो दे क्या सकता है फिर, या तो दुआएं या भीख से मिला पैसा। अब ये चल दिए हैं जी, ठीक है, और अपनी मस्ती में मस्त हैं, इन्हें कोई समस्या नहीं है कि हम टूटी हुई इस बैलगाड़ी में चल रहे हैं, कब ये रुक जाएगी, कब बैल थक के बैठ जाएंगे, कोई समस्या नहीं, मस्त हैं और कन्हैया के भजन चल रहे हैं। तभी सामने देखते हैं कि एक किसान के रूप में एक प्यारा सा नौजवान सामने से आ रहा है। वो हाथ देता और कहता रोकिए रोकिए बैलगाड़ी रोकिए। उसने रोक दिया कि मैं इसी रास्ते जा रहा हूं, बहुत दूर तक चलना पड़ेगा, आप मुझे छोड़ देंगे, मैं बहुत देर से इंतजार कर रहा हूं, कोई बैलगाड़ी आ नहीं रही थी। नरसी मेहता ने कहा एक मिनट भाई साहब, बेटा जी हम आपको बैठा तो लेंगे, लेकिन आपको अगर जल्दी है तो ये आपके लिए नहीं है। उसने कहा क्यों? कह रहे ऐसा है ना कि मेरे जो ये बैल हैं ये बुजुर्ग हैं और मैं इन पर जोर जबरदस्ती करके इन्हें तेज चलने को नहीं बोलूंगा, और चारों तरफ से ये लकड़ियां भी टूट रही हैं, टायर भी थोड़े टेढ़े मेढ़े से ही हो रहे हैं, तो ये बस चल रही है, बहुत है, अगर आपका मन हो तो बैठ जाओ, नहीं है तो उतर जाओ। उसने कहा नहीं नहीं, आपको शायद ये नहीं पता कि मैं बहुत ही अच्छा बढ़ई हूं, मैं एक मिनट में फर्नीचर ठीक कर देता हूं, ये तो बैलगाड़ी है, मुझे आप दस मिनट का समय दो, मैं पूरी बैलगाड़ी को सुधार दूंगा। उसने कहा अच्छा, ये तो बहुत बढ़िया बात है, फिर एक काम करते हैं, हम सब उतर जाते हैं, पेड़ की छांव में बैठते हैं, बेटा तू काम कर ले। अब ये सब उतर कर बैठ गए पेड़ की छांव में, भजन चल रहे हैं, कीर्तन चल रहा है, कन्हैया के गुणगान गा रहे हैं जी, और कन्हैया बैलगाड़ी ठीक कर रहे हैं। अब कहोगे ये कन्हैया है? हाँ, कन्हैया आए हैं खुद इनकी बैलगाड़ी में बैठने। अब कमाल की बात देखिए भाई, वो तो जादूगर हैं, दो तीन मिनट में ही इनकी पूरी बैलगाड़ी सुधार दी। और ये जो बैल हैं ये भी थोड़े से ताकतवर होते महसूस हो रहे हैं भाई यहां तो। अब ये जो प्यारा सा नौजवान है, मतलब कन्हैया, इनसे कहते हैं नरसी मेहता से, आइए मैंने आपकी ये बैलगाड़ी ठीक कर दी है, बैठिए। उन्होंने कहा बड़ी जल्दी? कह रहा मैं तो कह रहा हूं मेरे हाथों में हुनर है, मैं जानता हूं, बहुत पुराना मिस्त्री हूं मैं, एक मिनट लगता है मुझे ठीक करना, बैठो बैठो। अब सब जने बैठ गए। अब नरसी मेहता ने गाड़ी चलानी शुरू करी, मतलब बैलगाड़ी धीरे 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 चल रहे। तो इन्होंने कहा एक बात बताओ भाई साहब, अब तो मैंने आपकी बैलगाड़ी ठीक भी कर दी, अब तो चलो। उसने कहा ये इतनी ही तेज चल सकती है, इससे ज्यादा तेज नहीं चल सकती। हाँ ठीक हो गई, वो धड़ाम धुड़ूम जो हो रही थी अब वो नहीं हो रही, लेकिन ठीक है। अब ये कुछ देर तो अपने मन को कसोटते हुए बैठे रहे, ये जो प्यारे से नौजवान है, कि अरे भाई ये तो बहुत धीरे चल रहा है, मतलब बैलगाड़ी से आगे पैदल आदमी निकल रहा है, अरे साइकिल वाला घंटी बजा के निकल गया, अरे थोड़ा सा तो तेज चल, बिल्कुल तेज नहीं चल रहा है। उन्होंने कहा एक काम करो भाई साहब, आप मुझे चलाने दो ये बैलगाड़ी। उसने कहा अच्छा तुम्हें बैलगाड़ी भी आती है चलानी? उसने कहा आती है, अरे मैं हवाओं से बातें करा देता हूं बैलगाड़ी को। मेरे जो तो पूर्वज है, मेरे दादा, मेरे पापा, सबने जी बैलगाड़ी बहुत बढ़िया चला रखी है, मेरे को बचपन से आती है, अरे मेरे रगों में, मेरे खून में बैलगाड़ी का, आप हटो। उसने कहा अच्छा।
वो हटा दिया जी। और जब कन्हैया के हाथों में बैलगाड़ी की कमान आई तो भैया बैलों में तो ऐसी नई जान आ गई कि जब चला रहे हैं कन्हैया तो रोकेगा कौन हमारी नैया। और भाई साहब हवाओं से बातें कर रहे हैं, मतलब ये मानिए कईयों के तो गमछे उड़ गए, टोपियां उड़ गई, वो वृद्ध वृद्ध बुजुर्ग बुजुर्ग बुढ़े सब, मतलब जितने भी बैठे हुए थे सब कह रहे भैया ये कहां ले आया, भैया ये हवाई जहाज बना दिया इसने। जब कन्हैया चला रहे हैं गाड़ी तो आपको भी तो संभल के ही बैठना चाहिए ना। वो फ्री बैठे हुए थे बिल्कुल सब। नरसी मेहता भाई साहब कि ये तो मैं पहली बार देख रहा हूं कि जो बैल खिसक खिसक के चल रहे थे ये तो घोड़ों से तेज दौड़ रहे हैं भाई साहब। अब कन्हैया बड़े खुश हैं, किसी ने ध्यान नहीं दिया कि ये जो प्यारा सा नौजवान है इसके यहां एक छोटा सा मोर पंख लग रहा है। नरसी मेहता जब तक पहचानते इन्होंने थोड़ी सी उसकी गति मंदी कर दी, कम कर दी, धीरे कर दी। कहा आप सब ठीक हैं? उन्होंने कहा हाँ हाँ सब ठीक हैं। अरे इनमें से किसी के खरोंच नहीं आनी, क्यों? कन्हैया चला रहे हैं भाई गाड़ी, इनकी गाड़ी नहीं डगमगाती है। अब सभी जने थोड़ी सांस में सांस लेते हैं, सब एक एक घूंट पानी पीते हैं जी, ठीक है। और नरसी मेहता कहते हैं कि बेटा तू तो बहुत ही लाजवाब चलाता भाई, बहुत कमाल चलाता है, सच में हमारा तो तूने आधा रास्ता तय करवा दिया, हम वरना देर हो जाती। उसने कहा आपको जहां पहुंचना है एक काम करो, आप आंख बंद करो, सब जने आंख बंद करो। ने कहा क्या करेगा? अरे करो तो सही। अब सभी ने आंख बंद कर ली। अब जैसे ही इन सब ने आंख बंद करी तभी आवाज आई, अरे आंख खोलो, आंख खोलो। अब जैसे ही आंख खोली तो ये उस शहर आ चुके हैं जो बिटिया का शहर है, ऊपर बोर्ड लग रहा है। उसने कहा अरे हम आ गए, अभी तो तुमने कहा था कि आंख बंद करो और कम से कम सात आठ घंटे लगते, ये कैसे आ गए? उसने कहा कैसा रहा, अच्छा लगा देख के? अच्छा एक काम करो, दोबारा आंख बंद करो। उसने कहा क्यों? अरे करो तो सही। कह रहे हमें यहीं तो आना, अब क्यों आंख बंद करें? कह रहे करो ना, जब मैं कह रहा हूं आंख बंद करो। सभी ने आंख बंद कर ली। फिर ये मानो कि इनको आवाज आई, अब आंख खोलो। अब जैसे ही आंख खोली इन्होंने तो ये सब वहीं पर बैठे हुए हैं पेड़ की छांव में, और सामने इनकी बग्गी खड़ी है, मतलब ये जो इनकी बैलगाड़ी खड़ी है। अब सब एक दूसरे को देख रहे हैं, नौजवान कहां गया? तभी नरसी मेहता पहचान गए, अरे वो कन्हैया था, हम फिर से नहीं पहचान पाए। हाथ जोड़ते हैं और कहते हैं कि कन्हैया कितनी लीलाएं हैं तुम्हारी, कितने खेल खेलते हो, हमारे साथ रहते हो, हमें पता नहीं चलता, और हमें इतना सुख मिलता है जब भी हम तुम्हारे साथ होते हैं। अरे तुम हमारे पास ही रह जाए करो, कहीं जाओ मत ही। अब कन्हैया लाज रखना, बिटिया के घर जा रहा हूं और भात देना है, और मेरे पास क्या है तुम जानते ही हो। सभी लोग बैठते हैं जी बैलगाड़ी में और चल देते हैं बिटिया के घर। अगले दिन भात देना है और ये रात तकरीबन नौ बजे सब लोग पहुंच गए।
सबसे पहले ही दरवाजे पर इनकी बेइज्जती कर देते हैं वो जो सास ससुर हैं। अरे कौन आया है? ओहो, ये तो नरसी सेठ आए हैं। अरे बिटिया, तेरे पापा आए हैं, तेरे पिताजी। ये ओहो, अरे आपकी आ, ये बाकी गाड़ियां नहीं दिख रही जो आपके साथ चलती हैं, कहाँ गई? भाई राजा महाराजा के साथ तो पूरी सेना चलती है, आज आपकी सेना नहीं दिख रही। ओहो, हो सकता है कि आप सेना को बहुत पीछे छोड़कर आए हो। अच्छा, आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? क्योंकि हमारे यहाँ की सड़कें थोड़ी सी उबड़ खावड़ है। आप आ, किससे आए थे? हमें आपके वाहन नहीं दिख रहे, क्योंकि आप तो हाथी से नीचे छोटी गाड़ी पे आओगे नहीं, हाथी पे आए होगे, कहाँ खड़े करें हाथी? और सब लोग इसका मजाक उड़ा रहे हैं। और ये वहां भी जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा, इसे सुनाई नहीं दे रहा है। क्यों? क्योंकि जब मन में कन्हैया हो तो सामने वाला आपकी बेइज्जती कर रहा है, आपके दिल तक कैसे आ जाएगी? नहीं आएगी। लेकिन अब इनकी बेइज्जती और होने वाली है। बिटिया को वास्तव में पता ही नहीं था कि इनके पिताजी को न्योता दिया गया है। क्यों? क्योंकि वो जानती है कि इनके पिता की हैसियत नहीं है भात देने की, तो वो क्यों ही बुलाएगी। लेकिन इनके ही घर से कोई इनका देवर या कोई जाकर इनको बुलाकर लाया कि एक तरह का वो क्या कहते हैं ना, मनोरंजन का प्रोग्राम होगा। जब बेइज्जती करेंगे सब हंसेंगे, बहू के पिता की बेइज्जती हो रही है, बड़ा मजा आएगा। लेकिन बहू के पिता के सिर पर कन्हैया का हाथ है बाबा। बहुत जिगर चाहिए उनकी बेइज्जती करने को रे, होती नहीं तुमसे तो। अब होता क्या है कि बेइज्जती नंबर टू, अपने महल में नहीं रोका इन्हें। कहते हैं कि आप सब में से कुछ अजीब सी बदबू आ रही है, दुर्गंध आ रही है, तो आप एक काम करिए, महल में तो आपके ये पैरों में लगी धूल महल की शोभा बिगाड़ देगी, आपकी बिटिया को भी अच्छा नहीं लगेगा, तो आप सब यहां जो हमारा गाय का सारा जो बागीचा है, जहां हमने गाय बांध रखी है, तबेला जहां भैंसें बंधी हुई हैं, वहीं कहीं जाकर बैठो। उन्होंने कहा बहुत अच्छे, हम वहां खुश हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम अपना भजन कीर्तन कर लेंगे, हम ठीक हैं। उन्होंने कहा कुछ खाने वाने को चाहिए हो तो बता देना, नहीं तो जब भैंस को और गाय को चारा डलेगा तो आपके लिए भी एक थाली लगा देंगे। लगातार बेइज्जती हो रही है, लेकिन नरसी मेहता पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा। अब यहां नरसी मेहता की आंखें सिर्फ अपनी बिटिया को ढूंढ रही हैं कि 20 साल हो गए, ना जाने अब मेरी बिटिया कैसी दिखती होगी। और 20 साल में इनके पिता की हालत इतनी खराब हो चुकी है कि इस 12-15 लोगों की भीड़ में बिटिया अपने पिता को ढूंढ रही है। वो बहुत पीछे खड़ी है। अगले दिन सुबह साढ़े चार से पांच बजे का वक्त है। एक बिटिया इनके तबेले तक आती है। पिताजी बोलती है जैसे ही, तो सभी ये जितने भी लोग आए हैं सब खड़े हो जाते हैं, जय श्री कृष्णा, बिटिया खूब खुश रहो, सबने एक साथ बोला। लेकिन एक ऐसा इंसान था जिसने जय श्री कृष्णा बोलकर अपनी बाहें खोल दी। जैसे ही उसने बाहें खोली, ये भागती हुई गई और अपने पिता को गले से लगा लिया और दोनों फूट फूट के रो रहे हैं। ये मानिए कि 20 साल से रुके हुए आंसू एक साथ निकल रहे हैं। वो रोते रोते बोल रही है कि पिताजी, मैंने वास्तव में निमंत्रण नहीं भेजा था, मैं जानती थी कि आपके हालात ठीक नहीं हैं और इन लोगों ने आपकी बेइज्जती करने के लिए बुलाया है। मैं आपसे बस एक छोटी सी विनती करती हूं कि आप लौट जाओ, कन्हैया सब कुछ ठीक करेंगे। नरसी मेहता ने कहा कि जब तू जानती है कि कन्हैया सब ठीक करेंगे तो मैं क्यों जाऊंगा? अरे कोई परेशानी नहीं, मैं अपनी बिटिया से मिलने आया हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, उन्हें बोलने दे जो बोलते हैं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरी बिटिया मेरे गले से लग गई, अरे मेरे 20 साल की तपस्या पूरी हो गई, कन्हैया इससे बड़ा मुझे क्या ही इनाम मिलेगा। जय श्री कृष्णा, अरे तू खूब खुश रहे। सभी लोगों की आंखों में आंसू हैं, लेकिन नरसी मेहता बिटिया को यह दिखा रहे हैं कि वास्तव में अब कोई परेशानी नहीं है, लेकिन मन में दुख तो है, मैं भी कुछ कमा पाता, क्योंकि पैसा बहुत बड़ी बात होती है। अब जी सब लोगों ने प्लान बना लिया कि अब इसकी अच्छे से बेइज्जती कर रही है पूरे समाज के और पता नहीं कितने गांव के सामने। बहुत लोग आए हुए थे क्योंकि ये बहुत ही बड़े लोगों के घर है प्रोग्राम जो हो रहा है, छोटे मोटे लोग नहीं है ये। ये मानिए कि आसपास के 70-80 गांव में सबसे रईस रसूखदार पैसे वाले नामी लोग यही हैं जो कि महाबदतमीज हैं। अब होता क्या है कि सभी ने एक तरह से गोला बना लिया, ठीक है, और अब भात का प्रोग्राम शुरू होने वाला है। तभी कोई भीड़ में से आवाज आती है कि अरे नरसी जी आइए, सामने आइए, नरसी मेहता जी आइए, क्या लाए हैं बिटिया के लिए? और हंसने लगे। अच्छा, इनके पास तो कुछ होगा ही नहीं, एक काम करिए, कोई और है जिसने मतलब शुरुआत करनी है। वैसे तो जो लड़की है उसका भाई भात देता है, भाई तो इनके है नहीं और पिता इस लायक नहीं है, तो कोई कहीं और से शुरू करते हैं। अब यहां बिटिया रो रही है, तभी आवाज आती है, कौन कह रहा है भाई नहीं है और कौन कह रहा है कि इनका बेटा नहीं है? भीड़ में से एक नौजवान, बहुत सुंदर, बहुत प्यारा, ठीक है, निकलकर बाहर आता है। उसके साथ उसका एक मित्र भी है।
वो कहता है, जय श्री कृष्णा, मैं इनका भाई हूं, भात मैं दूंगा और मैं इनका बेटा हूं। हां, यहां रहता नहीं हूं, थोड़ा दूर रहता हूं, आने में थोड़ी सी देर हो गई। हां, शुरू करना है भात, ठीक है जी। अब तिलक विलक जब हो गया तभी ये जो नौजवान है सुंदर सा, इसने कहा कि आप जरा लोगों को भेजिए बाहर, क्योंकि मैं अकेला वो सामान नहीं ला सकता। दस बीस ट्रक है, थोड़ा सामान है भात के लिए, जरा उतरवा लीजिए। इतने लोग हैं आपके पास जो सामान उतार लेंगे जो मैं लाया हूं दीदी के लिए और आप सभी के लिए। एक काम करिए, कितने लोग खड़े हैं यहां पर घर परिवार के? पचास लोग हैं। पचास तो कम पड़ जाएंगे, बाकी गांव के भी तो लोग हैं, आइए आइए। अब सब लोग देख रहे हैं एक दूसरे की शक्ल की, ये क्या बोल रहा है बाबा, दस ट्रक ऐसे कैसे हो सकता है? अरे एक ट्रक की हैसियत नहीं है सत्तर गांव को मिला के, है नहीं? और ये तो भैया दस ट्रक ला। नरसी मेहता चुपचाप देख रहे हैं कि हो क्या रहा है। और जो नरसी मेहता की बिटिया है वो उन्हें देख रही है पिताजी को कि पिताजी ये क्या हो रहा है। अब उन्होंने कहा कि बस तू चुप खड़ी रहे और शांति से देखती रहे क्या हो रहा है। पहले ट्रक का पीछे का ढक्कन हटाया, उसमें से निकाला एक शॉल। कहते हैं ये सबसे पहले मेरी तरफ से है जी, मैं खुद दूंगा, देखिए अपने हाथों से, ये सासू मां के लिए। उसकी कीमत तकरीबन पांच या छह लाख रुपए शॉल की, क्योंकि उसकी जो मढ़ाई थी पूरी वो सोने के तारों से हो रही थी। आंखें इतनी बड़ी हो गई। अरे ससुर जी के लिए ये चेन, कम से कम तीन मीटर लंबी सोने की चेन, इतनी मोटी कि भैया गले में लपेटता रहे जैसे भैंस के बांधते हैं, बांध ले। अब ऐसे करते करते जितने लोग आए हुए थे, जितने लोग आए हुए थे, भाई साहब दिल खोल के सबको मिला है। दो दो तीन तीन शॉलें, चार चार पांच पांच बनारसी साड़ियां, और जी सूट, और जी गमछे, जूते चप्पल, पता नहीं क्या क्या जो आदमी सोच सकता है वो इसे मिल रहा है। और सभी को सोने के सिक्के, और एक आध सिक्का नहीं, भर भर के सोने के सिक्के। और ये क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि ये जो नौजवान हैं ये शांत खड़े हैं और अपने साथ जो इनके मित्र हैं उनसे बस बोल देते हैं, आगे वाले ट्रक में जो सोने का सामान है वो इन सब में बांट दिया जाए। ठीक है जी। फिर उसके पीछे वाले ट्रक पर गए, इस वाले ट्रक में जो सभी के लिए हम कपड़े लाए हैं सभी में बांट दिए जाए। ठीक है जी। आप समझिएगा कि उन्हें बताया जा रहा है कि तुझे क्या करना है अगला। बताने वाला कौन है ये अभी पता चल जाएगा आपको, और जो बांट रहा है ये कौन है ये भी पता चल जाएगा। अब जी भाई साहब हर किसी को पता पड़ गया कि नरसी मेहता ने जो भात दिया है उसमें एक आदमी, एक औरत, एक बच्चा नहीं बचा जिसको तोहफा ना मिला हो, गिफ्ट ना मिला हो। और कोई छोटी मोटी चीजें नहीं मिल रही हैं। एक साल में जिस चीज को आप कमा पाओगे उसने ऐसे ही दे दिया। सोने के सिक्के, मतलब ये मानिए कि जब ये चल रहे थे तो ससुर के हाथ में उन्होंने वो सोने के सिक्कों की पोटली रख दी। इनका हाथ जमीन से लग गया और उठ नहीं रहा था। तो उस लड़के ने, वो जो सुंदर सा नौजवान था, उसने कहा तीन चार लोगों से थोड़ी मदद करो, इनके हाथ पे से ये पोटली हटा दो तो आ, अंकल जी, पिताजी ये हाथ सीधा कर पाएंगे। अब क्या बोलोगे इसे जो तोहफा दे रहा है? अरे जिंदगी में नहीं सोच सकते ये लोग जो कि नरसी मेहता इस तरह का भात देगा। और ये तो छोड़ो, नरसी मेहता खुद नहीं सोच सकता कि ऐसा भात मैं दे सकता हूं। और पूरे जी संसार में, पूरे ब्रह्मांड में, पृथ्वी लोक पे तो एक एक घर गांव कुनबे में पता पड़ गई कि नरसी मेहता ने जो भात दिया है आज तक किसी ने नहीं दिया और आगे आने वाले पूरे जन्मों तक कोई नहीं दे सकता। अब ये जो नौजवान है अपने मित्र के साथ इनसे बोलते हैं नरसी मेहता से, चले पिताजी अब आप बैलगाड़ी घुमा लीजिए, ठीक है चलते हैं। अब उसने भी कहा नरसी मेहता ने, हाँ हाँ चलते हैं। अब इस लड़के ने सभी के सामने हाथ उठाया और बोला जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, चलते हैं जी। उन्होंने कहा ठीक है जी। सभी के हाथ ऐसे जुड़े हुए हैं। अब इनकी जो गाड़ी है चल दी, बिटिया रो रही है, लेकिन हाँ उससे पहले बिटिया ने मतलब अपने भाई को गले लगा लिया कि आज बहना की और अपने पिता की इज्जत बचा ली इसने, जो कि हमारा भाई भी नहीं है। नरसी मेहता की आंखों से आंसू नहीं रुक रहे हैं और ये बैठे हुए बस लगातार उस लड़के को देखे जा रहे हैं कि कौन है ये, और मैंने तो भगवान को कभी देखा नहीं, ये भगवान ही है। आज उस बिटिया को इतना सम्मान मिल रहा है और पूरी जिंदगी सम्मान मिलेगा जो कि इसने लड़के ने काम कर दिया। मेरी वजह से उसे क्या क्या सुनाया जाता था, आज के बाद उसे पलकों पर बिठा के रखेंगे, क्योंकि उन्हें मेरी हैसियत का अंदाजा नहीं था। लेकिन आज उन सभी के हाथ जुड़ गए मेरे सामने। मैं तो कुछ भी नहीं हूं, मैं कल भी कुछ नहीं था, आज भी कुछ नहीं हूं, लेकिन इस लड़के ने क्या चमत्कार कर दिया, कौन है ये? होता क्या है कि इनकी जब गाड़ी चल दी आगे को, तो भैया पीछे बुजुर्ग बुजुर्ग पांच छह महिला भाग रही हैं, हांफती हांफती, अरे रोको गाड़ी, रोको गाड़ी। उन्होंने कहा क्या बात हो गई, क्या हुआ? अरे गाड़ी मंदी करो, गाड़ी मंदी करो। तो सबने भाई गाड़ी रोक दो भाई। ये बुजुर्ग महिलाएं पांच छह जो कि भाग रही हैं, भागने की कोशिश कर रही हैं, गाड़ी थोड़ी सी रुकवाई गई। क्या हुआ अम्मा, सब ठीक है? ये जो सुंदर सा नौजवान था, उन्होंने कहा सबको कुछ ना कुछ मिला है, हम रह गए, हम अपने घर में बैठी रह गए, हमें तो अब पता पड़ा नरसी सेठ आए थे। नरसी सेठ? अब नरसी सेठ जी हो गए।
नरसी सेठ ने अपने मूछों पे ताव दी और कहा कि हाँ अम्मा, मैं हूं नरसी और मैं कोई सेठ नहीं हूं, बताइए कैसे आपकी मैं मदद कर सकता हूं, बताइए ना। सबको कुछ ना कुछ मिला है, बिटिया का भात पूरी दुनिया में सभी को पता चल गया, हमें कुछ ना मिलेगा, हम भी आए हैं, हमें भी कुछ ना कुछ तो मिलना चाहिए भाई, हम रह जाएंगे ऐसे। उन्होंने कहा कि आप क्या चाहते हो? वो जो सुंदर सा नौजवान है उसने साफ पूछा, आप क्या चाहते हो? ना कछु भी देख को, को, कुछ तो मिले, मतलब सभी को मिला, मतलब सोने की तो चम्मच कटोरियां बट गई, हम अपनी घर बैठी रह गई, कुछ तो देना पड़ेगा, हम तो कुछ लेके जाएंगे। अब जैसे ही बोला तो कन्हैया ने, समझ गए, अब जैसे ही बोला तो इस सुंदर से प्यारे से नौजवान ने, युवक ने अपने साथ वाले लड़के का नाम लिया। कुबेर जी, एक काम करिए, वो जो हुंडी है ना, अच्छा हुंडी क्या होता है, जैसे एक इस तरह का कपड़ा होता है या किसी चीज का बना होता है, किसी धातु का, उसको हुंडी बोलते हैं, जो कि ऊपर से ओपन होता है, ठीक है। तो कहते हैं कि कुबेर जी हुंडी का एक मुंह खोल दो। अब जैसे ही उन्होंने कहा, इस सुंदर से नौजवान ने, कुबेर ने हुंडी का मुंह खोल दिया। भाई साहब सोने के सिक्कों की बारिश होनी शुरू हो गई। वहां एक भी गली, एक भी नाली, एक भी छत, एक भी जमीन पर इतना सा भी हिस्सा नहीं बच रहा था जहां सिक्के की बारिश नहीं हो रही थी। सबके रोंगटे खड़े हो गए ये देखकर कि नरसी मेहता ये क्या कर दिया, ये तो चमत्कार है, मतलब ऐसा हो ही नहीं सकता। अपनी बिटिया के इसमें भात में इसने अंबर से सोने के सिक्कों की बारिश कर दी। नरसी मेहता जैसा कभी भात नहीं मिला, ना कोई दे सकता, ना किसी के बस की बात है। फिर उसके बाद नरसी मेहता ने इनसे पूछ ही लिया, आप कौन हो प्रभु? उन्होंने कहा, तुम्हारा शुभ चिंतक। जरा यहां आगे गाड़ी रोक दो, फिर मैं तुम्हारे को जरूर बताऊंगा कि मैं कौन हूं। जैसे ही उन्होंने गाड़ी रोकी है, सभी का चेहरा बैलों की तरफ था, ठीक है, गाड़ी रुकी है, जब पलटे हैं तो पीछे दोनों कोई नहीं बैठा। वहां एक मोर पंख था जिससे ये पहचान गए कि वो जो नौजवान था ना सुंदर सा, वो कन्हैया थे, और जो उनके आदेश का पालन कर रहे थे वो और कोई नहीं, वो कुबेर देव थे। कुबेर ने जब अपना खजाना खोल दिया तो अरे आप गिनते गिनते थक जाओगे। और उसके बाद से इनकी बिटिया को बहुत मान सम्मान मिला बाबा, और नरसी मेहता पूरे ब्रह्मांड में प्रचलित हो गया कि इनसे ज्यादा बढ़िया भात देने वाला कभी पृथ्वी पर नहीं आएगा। और ऐसा ही होता है आज भी।
इनसे आगे कोई नहीं, इनके बराबर कोई नहीं। इनके बारे में एक बहुत कमाल की बात है, वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा जरूर। अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट में लिखिएगा जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, आपका नाम आपकी जगह, और सब्सक्राइब करिएगा प्लीज, हैं, और शेयर करिएगा, हैं। और मैं और कुछ ज्यादा नहीं बोल रहा हूं आजकल। चलो आ, मैं जो नेक्स्ट वीडियो ला रहा हूं उसमें आपको बहुत कमाल आने वाला है, कमाल मिलने वाला है in fact. So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है, मुलाकात करूंगा आपसे एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, धन्यवाद।